एक sme ipo open हुआ है जिसकी डिमांड भर भर के आ रही है। तो आज की वीडियो में देखते हैं कि कंपनी क्या काम करती है, फाइनेंशियल कैसे है, IPO डिटेल्स क्या है, टाइम टेबल क्या है और एंड में हमें क्या करना है, अप्लाई करना है या नहीं, सब कुछ आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसलिए वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। आधी अधूरी जानकारी से डिसीजन गलत हो जाते हैं। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लेना। यहाँ आपको स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग हर एक न्यूज एंड अपडेट्स मिलती रहती है। सभी IPO और SME ipo के रिव्यूज भी यहाँ आपको टाइम से ही मिल जाते हैं। आपका एक सब्सक्राइब मुझे और बेस्ट से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करने के लिए मोटिवेट करता है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज का ये SME IPO review. Company का नेम है क्रेयॉन्स एडवर्टाइजिंग लिमिटेड। ये 1986 में इनकॉर्पोरेट हुई थी, मतलब इनको काम करते हुए 36 साल हो चुके हैं। ये integrated marketing and communication agencies है। बेसिकली ये marketing and communication solution provide करती है, like world class creative marketing strategy, pragmatic online media planning, cutting digital expense, design solution. तो मेनली ये क्लाइंट्स की हेल्प करती है ब्रांड बिल्डिंग में। इनके service modes newspaper, brochures, magazines, television channel, FM channels and outdoor holdings है। अब चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल पे, क्योंकि वहीं से पता चलेगा कंपनी कितनी ग्रो कर रही है। अगर हम रेवेन्यू को देखें तो कंपनी का रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 2020 में 163 करोड़ का था। यहां आप जो फिगर देख रहे हैं ये लैक्स में है। नेक्स्ट ईयर 2021 में 106 करोड़ का रेवेन्यू हो गया। 2022 में कंपनी ने 194 का रेवेन्यू जनरेट किया है। Then अभी लास्ट फाइनेंशियल ईयर के 9 मंथ में 203 करोड़ का रेवेन्यू बनाया है। तो रेवेन्यू में तो कंपनी की ग्रोथ सही दिख रही है। बीच में एक बार कम हुई थी बट वो कोविड की वजह से इंपैक्ट आया था। यही सेम ट्रेंड प्रॉफिट में शो हो रहा है। 2020 में 1.16 करोड़ था, then Covid के इंपैक्ट के कारण 2021 में 13 लाख हो गया था। उसके बाद 2022 में 1.61 करोड़ था और लास्ट ईयर के 9 मंथ में अप्रोक्स 12.67 करोड़ के करीब प्रॉफिट बनाया है। इनके सरप्लस 32 करोड़ के आसपास है। टोटल बोरिंग्स में कंटिन्यू डाउनफॉल हो रहा है, जो कि एक पॉजिटिव सिग्नल हो जाता है। तो फाइनेंशियल तो कंपनी के अच्छे ही लग रहे हैं। अब IPO की डिटेल्स देख लेते हैं। IPO 22 मई से 25 मई तक ओपन रहेगा। प्राइस 62 से 65 पर शेयर रखा गया है। अप्लाई करते टाइम हमेशा कट ऑफ प्राइस यूज करना होता है, जो कि बन जाता है 65 रुपीज का। एक लोट में 2000 शेयर है। टोटल इशू का साइज 41.80 करोड़ का है। SME ipo के हिसाब से ये इशू साइज बड़ा है, तो अलॉटमेंट चांस बढ़ जाएगा। एंड ये IPO पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। ये इस IPO की सबसे खास बात है कि जो भी फंड आएगा वो कंपनी अकाउंट में जाएगा, जिससे कंपनी ग्रोथ में हेल्प मिलेगी। क्यूआईबी के लिए 50%, एचएनआई के लिए 15% और रिटेलर्स के लिए 35% रखा गया है। टाइम टेबल देखें तो ओपन 22 मई मतलब कल हो चुका है, क्लोज 25 मई को होगा, अलॉटमेंट डिसाइड 30 मई को हो जाएगा, रिफंड 31 मई को एंड then share 1 जून को अकाउंट में आ जाएंगे।
लिस्टिंग दो मई को हो जाएगी। रिटेलर्स के लिए एक लोट की वैल्यू एक लाख तीस हजार है, जिसमें आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। वहीं एचएनआई के लिए मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा। एचएनआई में अप्लाई करने का फायदा नहीं क्योंकि ये sme ipo है, इसलिए हमें यहाँ पे तीन चार करोड़ अप्लाई करना पड़ता है, तब जाके हमें एक लोट मिलता है। इसलिए बेटर ये है कि आप फैमिली में सभी के नेम से रिटेल कैटेगरी में ही एक एक लोट के लिए अप्लाई कर देना, बट उसके लिए आपके पास फैमिली में सभी के नेम पे Demat account होना चाहिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म Zerodha का अकाउंट ओपन लिंक मेंशन है। अभी बहुत अच्छे IPO और sme ipo आने वाले हैं, इसलिए जितने हो उतने Demat account ओपन करके रखो ताकि ज्यादा एप्लीकेशन लगा सको, जिससे अलॉटमेंट के चांस बढ़ जाएंगे। और अगर एक अलॉटमेंट भी आ गया तो मोटा पैसा बन जाएगा। अब चलते हैं फाइनेंस सेक्शन पे कि हमें क्या करना है, हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए। कंपनी का काम अच्छा है और कंटिन्यू ग्रो भी कर रहा है। एट प्रेजेंट में इसका GMP सिक्सटी फाइव रुपीज चल रहा है, मतलब एक लाख तीस हजार रुपये प्रॉफिट दिख रहा है एक लॉट के अंदर। और इसका GMP कंटिन्यू इंक्रीज भी हो रहा है, मतलब डिमांड काफी ज्यादा है इस IPO की, तो डेफिनेटली इसमें अप्लाई करना बनता है। आपको डेली GMP और सब्सक्रिप्शन की जानकारी मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। इसके साथ ही वहां आपको हर एक न्यूज स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग सुबह मार्केट ओपन होने से पहले शेयर कर दी जाती है। सो उसको जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि उसको ज्वाइन करने के बाद आपको यहाँ वहां देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है। अगर हम फर्स्ट डे का सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखें तो क्यूआई तो लास्ट दिन अप्लाई करते हैं, एनआईए ने 1.96 टाइम सब्सक्राइब कर दिया है और रिटेल इन्वेस्टर ने 8.69 टाइम सब्सक्राइब कर दिया है। टोटल ये SME IPO 4.57 time subscribe हो चुका है। I hope आपको इस SME ipo के रिगार्डिंग सब कुछ क्लियर हो गया होगा। इस वीडियो को लाइक एंड सभी से शेयर जरूर करना, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आपको ये IPO review कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। साथ में आपका क्या डिसीजन है इस sme ipo में अप्लाई कर रहे हो या नहीं, वो भी जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ।